ब्रेक के बाद कार्यक्रम में एक बार फिर से आपका स्वागत है। ब्रेक से पहले काफी सारी चर्चा हमने की कि आखिर क्या उम्मीदें हैं और क्या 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 इस budget में रहने वाला है, और पिछले budget की एक समीक्षा भी हमने यहाँ पर की। अब सीधे चलते हैं, लोग अपने मन में क्या उम्मीदें पाल कर बैठे हैं इस budget से, क्या उनको आशाएं हैं इस budget से और क्या कहना चाहते हैं इस budget के लिए कि आखिर इस budget में उनके लिए कुछ हो, क्या मानते हैं। सीधे चलेंगे, पीछे से शुरू करेंगे जी।
हमें आशा है कि इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट में अगर सिर्फ जेएलएन मार्क्स को ना सजा करके रूरल डेवलपमेंट की ओर ध्यान दिया जाए budget के अकॉर्डिंग, तो वो ज़्यादा अच्छा होगा।
चलिए, उनका सुझाव है कि गांव में पैसा पहुंचे, गांव में इंफ्रास्ट्रक्चर और सुविधाएं गांव में पहुंचे, इस budget में उनको उम्मीद है। आप क्या उम्मीद रखती हैं budget से?
हम तो बस यही उम्मीद करते हैं कि हमारे सिलेबस को अपग्रेड किया जाए जिससे हम एमएनसीज में अच्छे से अप्लाई कर सकें और उनके क्राइटेरिया को फुलफिल कर सकें और हमें एम्प्लॉयमेंट मिल सके। That's it.
Employment मिले, रोजगार मिले, ये इनकी उम्मीद है जी। इधर से और,
जैसा कि कहा गया कि एम्प्लॉयमेंट मिले, तो पहली बात उठी थी कि बिजली, अगर बिजली उत्पादन होंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स के लिए भी होंगे। तो मैं यही चाहता हूँ कि बिजली उत्पादन बढ़ना चाहिए।
चलिए इधर से और जी।
जैसा कि हमने बात करी थी गवर्नमेंट स्कूल्स के ऊपर और उसके ऊपर, तो बोला जा रहा था कि गवर्नमेंट स्कूल के अंदर टीचर्स अच्छे नहीं है, वो नहीं है, लेकिन यहाँ पर एक राजस्थान स्टेट ऐसा है जहाँ पर कि कुछ पेरेंट्स हैं जिनका विश्वास है कि गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर भी हम अपने बच्चों को भेज सकते हैं, तो क्यों ना हम वहाँ पे गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर ऐसा करें गवर्नमेंट जो कि उनका विश्वास तो टिका रहे कि विश्वास उस साइड और जाए पेरेंट्स का।
सरकारी स्कूल जो है, शिक्षा व्यवस्था है, उसको दुरुस्त और अच्छा बनाने की जरूरत है, इनका सुझाव है जी। इधर से और कोई बोलना चाह रहे हैं जी?
जैसे कि अभी बताया गया है कि यहाँ डेवलपमेंट की बात हुई है, लेकिन यहाँ आज अभी भी है ना ऐसी जगह है कहीं वहाँ पार्क वार्क रोड सड़कें वड़कें नहीं है। तो मैं चाहता हूँ कि यहाँ वो सब डेवलप हो।
नीचे तक विकास सिर्फ ऊपर से नहीं हो, नीचे तक विकास पहुंचे जी। इधर से और, हाँ पीछे से कुछ कहना चाह रहे हैं जी।
सर कुछ ऐसा हो सकता है कि जो अपना एक गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट और अपने प्राइवेट एम्प्लॉयमेंट में जो ये गैप है ये ख़त्म हो जाए, जो सैलरीज का गैप हो।
ये आपका बहुत महत्वपूर्ण बात है कि आखिर सरकारी नौकरी लालसा नहीं हो, उम्मीद नहीं हो सरकारी नौकरी, बल्कि प्राइवेट सेक्टर में भी लोग जॉब ढूंढें और वो एक गैप जो है वो कैसे कम किया जा सकता है। चलिए फिर मैं सीधे आगे आता हूँ। सबसे पहले मैं आता हूँ बनेचंद जी के पास। बनेचंद जी,
देखो जी, यदि यहाँ विकास चाहिए राजस्थान में तो उद्योग को डेवलप करना पड़ेगा, कृषि को डेवलप करना पड़ेगा। यहाँ पे रेट ऑफ टैक्स अन्य राज्यों से ज़्यादा है, पड़ोसी राज्यों में रेट ऑफ टैक्स कम है, या इंडस्ट्रीज आती इसलिए नहीं है। यहाँ साढ़े चौदह परसेंट जिस पे टैक्स है, हरियाणा में उस पर चार परसेंट टैक्स है, दिल्ली में चार परसेंट टैक्स है, गुजरात में तीन परसेंट या चार परसेंट टैक्स है। तो यहाँ आएगी कैसे इंडस्ट्रीज? ये एमओयू के लिए इतने इतने पैसे खर्च कर देते हैं, एमओयू धरातल पे आता नहीं है। खुद एमओयू करने वाले कहते हैं कि इसका 25 परसेंट आ जाए तो भी हमारा काम चल जाएगा, तो इतना एमओयू कराई क्यों? अब 300 करोड़, 400 करोड़, 200 करोड़ तो तुम खर्चा कर देते हो, लेना देना कुछ से कुछ है नहीं, तो मतलब क्या अर्थ क्या निकला? ये पैसे जनता के ही लगते हैं।
हम लोगों से टैक्स लिया वही तो पैसा सरकार खर्च करती है।
टैक्स में सहूलियत हो आपका सुझाव है और वो सहूलियत हो इनका सुझाव है बराबर हो।
हाँ। पड़ोसी राज्यों के बराबर टैक्स हो कम से कम, चाहे कम नहीं हो तो।
नितिन जी नितिन जी क्या सुझाव है संक्षेप में आपका सुझाव भी है?
मेरा तो यही सुझाव है कि इस budget में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और एजुकेशन की तरफ ध्यान देना चाहिए ताकि इंडस्ट्रीज भी डेवलप हो सके और एम्प्लॉयमेंट भी हम जनरेट कर सकें।
अनिल जी क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, आजकल अच्छा budget उसको कहते हैं जिसमें जीडीपी की सर्टेन परसेंटेज हेल्थ पे, एजुकेशन पे, इंफ्रास्ट्रक्चर पे हो जाए। जैसे दो परसेंट हमको इंफ्रास्ट्रक्चर जो पे खर्च करना है जीडीपी का, तो ये रेटें फिक्स हो जाएंगी तो इसमें वेरिएशन नहीं होगा और एक गति मिलेगी हर साल जो है उसी गति से उसका विकास होगा उस क्षेत्र का।
संजय जी क्या सुझाव देना चाहेंगे?
देखिए, वैसे तो सबने बता ही दिया है कि ये अपने budget का काफ़ी खर्चा अपने सोशल सेक्टर पे जाना चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर पे जाना चाहिए, लेकिन एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, अपने को अपनी स्ट्रेंथ पहचाननी चाहिए। जैसे अपन उस चीज़ के पीछे भाग रहे हैं जो अपने यहाँ पॉसिबल नहीं है। जैसे अपने यहाँ टूरिज्म बहुत अच्छा सर्विस इंडस्ट्री हो सकती है, लेकिन उस पर सरकार का इतना ध्यान नहीं है। वर्ल्ड के छोटे छोटे कंट्रीज़ में टूरिज्म इतना अच्छा डेवलप हो गया है जिसका कि कोई कंपेरिजन नहीं हो सकता।
कुछ कंट्री तो ऐसे हैं जो टूरिज्म के बेस पे जिनका इंफ्रास्ट्रक्चर, जिनकी पूरी अर्थव्यवस्था चल रही है,
केवल टूरिज्म के बेस पे चल रहे हैं। तो टूरिज्म है, माइनिंग है, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है, हेल्थ हेल्थ वाला सेक्टर है, इस चीज़ पे सरकार को ध्यान देना चाहिए जो यहाँ का एक प्लस पॉइंट है। अपन उस चीज़ पे पीछे भाग रहे हैं। मैन्युफैक्चरिंग बहुत अच्छा है माना, लेकिन कई सेक्टर में अपने यहाँ मैन्युफैक्चरिंग के लिए फैसिलिटी नहीं है। अपने यहाँ ड्राई पोर्ट है, अपने यहाँ रेलवे का इतना इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, रोड्स का कनेक्टिविटी है लेकिन वो टाइम टेपिंग टेकिंग है। तो मेरा मानना ये है कि जो अपना स्ट्रेंथ है उसको ध्यान में दे करके उस तरह की इंडस्ट्रीज को प्रमोट करें। वाटर जहाँ पे है वहाँ वाटर वाली, जैसे कोटा एरिया है वहाँ उस तरह की इंडस्ट्री प्रमोट करें जहाँ वाटर का काम होता है, वहाँ नहीं है।
जहां जहां नहीं है वहां अप, अपनी स्ट्रेंथ को पहचानते हुए
इसके अलावा इस अपनी जो सर्विस इंडस्ट्रीज है उस पर सरकार का ध्यान कम है, जिसमें कि बहुत एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी हो सकती है, बहुत ज़रूरत।
जिस पर ध्यान देने की इस budget में जरूरत है। सीधे श्रुति जी
जी, मैं भी बिल्कुल सहमत हूँ इसी बात से। हमारे स्टेट जो है वो बहुत अच्छा है, बहुत सुंदर है। अगर टूरिज्म पे हम लोग अगर ध्यान देते हैं तो नो डाउट, पर ये वैसी ही बात हो गई कि किसी इंस्टीट्यूट ने एक अपना क्रिकेट प्लेग्राउंड ओपन कर लिया है सो that उनके जो बच्चे वो धोनी बने, पर क्या एक्चुअल में हम उनको धोनी बनाने के लिए वो एजुकेशन दे रहे हैं, वो सारा सॉर्ट आउट हो रहा है, वो सब नहीं हो रहा। अगर ये गैप फुलफिल होता है तो ही हम ये जो समस्या है एम्प्लॉयमेंट की, अनएम्प्लॉयमेंट की, वो दूर हो पाएंगे।
दूर हो पाएगी। सीधे यहां पर आऊंगा मैं बाबूलाल जी के पास। बाबूलाल जी,
देखिए, एक्सपर्ट अब नॉलेज की आवश्यकता है, तो एक तो एक्सपर्टाइजेशन की ओर ध्यान दिया जाए। दूसरा, कृषि के संबंध में भी इनको बहुत ज़्यादा ध्यान देना ही पड़ेगा। जैसे नदियाँ जोड़ने की बात कर रहे हैं, और अगर हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी खाली बीस हज़ार करोड़ रुपए राजस्थान को दे दें तो हमारी नदियाँ सारी जुड़ सकती हैं। ये पर अभी इस budget में तो नहीं आया ये प्रावधान, पर अगर ऐसा हो तो यहाँ की सिंचाई व्यवस्था बहुत बढ़िया हो जाएगी। एक सिंचाई व्यवस्था बढ़िया होगी, अच्छा धान पैदा हो जाएगा, उसके साथ में इंडस्ट्री लगेगी और जो छोटी छोटी इंडस्ट्री की और गांव की इंडस्ट्री की, गांव के डेवलपमेंट की बात करते हैं, वो सब इससे जुड़ी हुई हैं।
जुड़ी हुई है। चलिए सीधे
और यहीं से एजुकेशन फास्ट होगा और यहीं से आपका सारा रोजगार की व्यवस्थाएं भी होंगी।
सुशील जी,
मेरी केवल दो अपेक्षाएं हैं, बहुत सारी हैं, लेकिन दो प्रायोरिटाइज करता हूँ। <clears throat> हम जब इस हरियाली में बैठे हैं, राजस्थान के पंद्रह जिलों में साढ़े चौदह हज़ार गांव अकालग्रस्त हैं। फेमीन की स्थिति है, लोगों के पास चारा नहीं है, पशुओं के लिए धन के लिए वो चारा नहीं है और लोगों के लिए रोजगार नहीं है, खाने को नहीं है, पीने का पानी खारा है। राजस्थान सरकार ने दस हज़ार कुछ करोड़ रुपया मांगा था, उन्होंने ग्यारह सौ करोड़ दिया है। मेरी अपेक्षा ये है कि इस budget में वो केंद्र सरकार से भी मांगे और खुद के रिसोर्सेज को भी डाइवर्ट करें, क्योंकि अगर आधा राजस्थान अकालग्रस्त है, फेमीन में है, तो हम इस जो हम यहाँ कंफर्टेबल नहीं हो सकते, इसलिए इसमें बहुत budget में फोकस होना चाहिए। दूसरी बात, किसानों के लिए जो ऋण की सीमा है इन्होंने घटाई है, वो अगले साल केंद्र की सीमा बढ़ी है, उसको देखते हुए और बढ़नी चाहिए। और तीसरा तीसरा कैबिनेट ने जो निर्णय लिया है, मैं ये मानता हूँ कि मुख्यमंत्री जी हमारे प्रदेशाध्यक्ष की बात को सुनकर के रोल बैक करेंगी कि सरकारी पैसा, सरकारी ज़मीन, सरकारी प्लांट और जनता के पैसे से बने हुए छबड़ा और झालावाड़ के जो बिजली प्लांट हैं, वो प्राइवेट कंपनियों को देने की जो पहल कर रही हैं, जिसमें प्राइवेट कंपनियों का एक रुपया नहीं लगा। आपको अगर इतना बड़ा भ्रष्टाचार का एक मामला बन रहा है, उस पर रोल बैक करें budget के थ्रू और कहें कि नहीं हमसे गलती हो गई, एनटीपीसी को देंगे या एनटीपीसी ट्रेनिंग लेंगे कि एनटीपीसी कैसे मुनाफे में चलती है या वो प्राइवेट कैसे मुनाफा कमा लेगा।
तो ती, तीन आपके,
इसलिए ये दो चीज़ें मेरी अपेक्षा है, तीसरी कोई बात
चलिए सीधे अनिल जी, इनकी तीन अपेक्षाएं अगर आपके budget ने पूरी कर दी तो ये बयान जारी नहीं करेंगे कि ये कहेंगे budget अच्छा है।
ये तो कुछ भी कर दें फिर भी ये तो बयान तो जारी करेंगे।
चलिए, आप क्या अपेक्षा रखते हैं? मैं तो आपसे भी,
नहीं, मैं तो ये चाहता हूँ कि आम जनता का जीवन स्तर सुधरे और जैसे सभी लोगों ने कहा है उससे हिसाब से सारे सेक्टर्स, कोई कृषि के बारे में कर रहा है, युवाओं के बारे में बात कर रहा है, कोई इंडस्ट्री के बारे में बात कर रहा है, हर आदमी अपने बारे में इस बारे में बात करेगा।
अकाल पे जरूर बोले, मैं तो ये चाहता हूँ कि भाजपा के लोग अकाल पे बोलें।
मुद्दे की बात यही है कि सीमित संसाधनों के आधार के ऊपर सरकार को हर वर्ग का ध्यान रखना चाहिए। मुख्य रूप से किसान, सिंचाई और युवाओं के बारे में सोचना पड़ेगा, ये देश की आवश्यकता है। और मैं निश्चित तौर पे कह सकता हूं कि भाजपा सरकार इन मुद्दों को ध्यान में रखते हुए budget बनाएगी, ये मेरी अपेक्षा।
चलिए आपकी अपेक्षा है और सबकी अपेक्षा है कि आने वाली आठ तारीख को जो budget आ रहा है वो budget भाषण, वादे, लुहाव लुभावना ना होकर वो budget एक लोक कल्याणकारी सरकार का एक लोक कल्याणकारी budget हो, जिससे आम जनता उस budget के अंदर अपने आप को कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ और जुड़ाव दोनों महसूस कर पाए। Janmanch जनता की आवाज़ में आज इतना ही। दीजिए पूरी टीम को इजाज़त। नमस्कार।